हाय दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आप सभी को बता दूँ कि जो आज की डिक्टेशन है वह अस्सी वर्ड पर मिनट से है। और आप सभी लोगों को एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन और दे दूँ कि जो आज ग्रुप में जो पीडीएफ है कुछ कारण बस से अपलोड नहीं हो पाएगा, असुविधा के लिए खेद है। चलते हैं डिक्टेशन की ओर। डिक्टेशन अस्सी शब्द पर मिनट का है, जिसमें कुल आठ सौ वर्ड हैं। यह डिक्टेशन चलेगा दस मिनट दस मिनट तक। अब डिक्टेशन डिक्टेशन स्टार्ट होता है दस सेकंड बाद। आप लोग तैयार रहें। रेडी, स्टार्ट। सभापति महोदय, मैंने रेल मंत्री जी को पत्र भेजा था, परंतु जवाब नहीं मिला। मैंने सोचा डाकखाने वालों की गलती होगी। इसके बाद मैंने यहाँ स्वयं उन्हें पत्र दिया, पर उस पर भी कुछ विचार नहीं किया गया। मैंने समझा कि शायद यह इसलिए हुआ कि मैं उस क्षेत्र से आता हूँ जहाँ पर रेलवे लाइन नहीं चलती है, किंतु मुझे आज पता चला है कि रेल मंत्री की यह परंपरा है कि संसद सदस्यों के पत्रों का उत्तर ना दिया जाए। सभापति महोदय, यह ठीक है कि उत्तर प्रदेश के जिस पहाड़ी क्षेत्र से मैं यहाँ आया हूँ वहाँ रेलवे लाइन नहीं चलती, किंतु वहाँ से लाखों की संख्या में यात्री सफ़र करते हैं। खेद है कि उन्हें किसी प्रकार की सुविधा नहीं मिलती है। इसी प्रकार मैदानी क्षेत्रों से हर साल लाखों की संख्या में तीर्थयात्री यहाँ के धार्मिक स्थानों को जाते हैं, किंतु उनको किसी प्रकार की सुविधा प्राप्त नहीं होती है। मेरा निवेदन है कि इस प्रकार के यात्रियों के लिए भी उसी प्रकार की सुविधाएँ मिलनी चाहिए जिस प्रकार की अन्य पहाड़ी स्थानों पर जाने वाले यात्रियों को प्राप्त होती है। दूसरा निवेदन यह है कि उस समय जब यात्री पहाड़ों में घूमने जाते हैं रेलों की संख्या अधिक बढ़ाई जानी चाहिए। मैं हर सप्ताह देहरादून जाता हूँ। मुझे तीसरे दर्जे के यात्रियों पर बड़ी दया आती है। कितना बुरा व्यवहार उनके साथ किया जाता है। भेड़ बकरियों की तरह से सौ दो सौ आदमी एक एक डिब्बे भर में जाते हैं और उनकी सुख सुविधाओं को देखने वाला कोई नहीं है। इसलिए ऐसे समय में प्रतिदिन जनता गाड़ी अधिक चलाई जाए। जो गाड़ियाँ अभी वहाँ जाती हैं, उनके डिब्बों की में प्रतिदिन जनता गाड़ी अधिक चलाई जाए। जो गाड़ियाँ अभी वहाँ जाती हैं, उनके डिब्बों की संख्या बढ़ाई जाए ताकि यात्रियों को सुविधा हो सके। मैं मंत्री महोदय से एक निवेदन और करना चाहता हूँ कि रेलवे की नौकरियों में पहाड़ी क्षेत्र के लोगों को, चाहे वे उत्तर प्रदेश के हों, हिमाचल प्रदेश के हों या अन्य पहाड़ी स्थानों के हों, कोई स्थान नहीं दिया जाता है। रोज़गार दफ्तरों से उनके नाम भेजे नहीं जाते हैं और उनको कोई सूचना नहीं दी जाती है। यदि कोई सूचना दी भी जाती है तो वह उस समय दी जाती है जबकि वे स्थान भर जाते हैं। इसलिए मेरा निवेदन है कि पहाड़ी क्षेत्र के लोगों को सेवा में स्थान मिलना चाहिए। यह बहुत ही आवश्यक है। पैरा। सभापति महोदय, आग लगने के बाद कुआँ खोदने की जो प्रथा है वह बंद होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि पहले जो राजा थे वे सोचते थे कि दूसरे लोग प्रशिक्षण नहीं ले सकते हैं, लेकिन सवाल यह नहीं है। सवाल है देश में नया अनुशासन पैदा करने का।
तथा नई सेना खड़ी करके हमें प्रशिक्षण देना चाहिए। आजकल लोगों में एक हीनता की भावना आ गई है। मैं समझता हूँ कि यह प्रशिक्षण इसलिए ज़रूरी है कि लोगों में एक नया बल, एक नया जोश और एक नया अनुशासन पैदा हो। आज भी हम सुनते हैं कि गाँव में हरिजनों पर अत्याचार होते हैं। हरिजनों पर जो हमले वहाँ होते हैं, उनका मुकाबला वह लोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनको राइफल चलाने का ज्ञान नहीं है। आज शांतिपूर्ण हरिजनों पर अत्याचार होते हैं। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि पुरुषों को ही नहीं, महिलाओं को भी यह प्रशिक्षण मिलना चाहिए। आज हम बीस करोड़ रुपए अपनी रक्षा पर खर्च करते हैं। इसके बजाय अगर देश का बच्चा बच्चा जानदार आदमी बन जाए और राइफल का प्रशिक्षण लिए हुए हो तो मैं समझता हूँ कि इतना पैसा देश के विकास के काम में खर्च हो सकता है। लेकिन हमने कभी भी इस बात को नहीं सोचा। पहले जो इस देश के बड़े बड़े लोग थे, उन्होंने अपनी राइफल ले ली, उन्होंने उसको चलाने का प्रशिक्षण ले लिया, यह समझकर कि यह काम किसी खास जाति का है। मेरा विचार यह है कि आज देश के छप्पन करोड़ लोग अपने अंदर एक नया आत्मविश्वास और नई शक्ति पैदा करें। इसके लिए यह राइफल प्रशिक्षण सबके लिए अनिवार्य होना चाहिए। जब यह अनिवार्य होगा तभी लोगों में आत्मविश्वास पैदा होगा और एक नई चेतना पैदा होगी। इससे लोगों में आत्महीनता की भावना मिट जाएगी और वह समझेंगे कि देश की रक्षा करने की ताकत हम में भी है। आज जो हरिजन आदि लोग हैं, उनमें एक बात घर कर गई है कि राइफल और बंदूक उनके बस की बात नहीं है।
लेकिन यह आत्मरक्षा का सवाल है, यह देश की रक्षा का सवाल है। कमी में बच्चा पनपता है, कठिनाइयों में इंसान पैदा होता है। जब आप जीवन को नई स्थिति में बदलेंगे तब मस्तिष्क बदलेगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि देश के लोगों को यह प्रशिक्षण देना होगा। फुल स्टॉप। आज की डिक्टेशन होती है समाप्त। आप लोग डिक्टेशन लिखने के बाद ट्रांसलेट ज़रूर करें। यदि आप ट्रांसलेट नहीं कर सकते हैं तो आप पढ़ें ज़रूर। Thank you.